अस्सलाम वालेकुम। अभी एक सीनियर सहाफ़ी, सीनियर एंकर पर्सन, जिन्होंने हाल ही में हाफिज़ साद हुसैन रिज़वी जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर सरबराह है, उनका इंटरव्यू भी किया था बोल न्यूज़ पर और एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी क्रिएट हो गई थी। फिर वो प्रोग्राम रोक दिया गया, बोल चैनल को भी एक नोटिस किया गया था, उसके हकाइक भी हमने आपके सामने रखे थे। Sami Ibrahim ने एक ट्वीट किया है तीन बजकर तिरपन मिनट पर, इस वक्त चार बज के तीन मिनट हो रहे हैं जिस वक्त मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। वो कहते हैं कि अफसोसनाक इतला मिली है, तहरीक लब्बैक के सरबराह साद हुसैन रिज़वी साहिब की लाहौर में गिरफ़्तारी की इतलात है। बताया जा रहा है कि उनके उन्हें कत्ल के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार किया गया है। अफसोस, नामूस रसालत की आवाज़ बुलंद करने का जवाब है कत्ल का इल्ज़ाम, हुक्मरानों हया हया करो। दूसरी जानिब सोशल मीडिया पर बहुत सारे सहाफ़ियों ने इस खबर की तस्दीक भी की है। जो लाहौर के रहने वाले जर्नलिस्ट हैं वो भी ये बता रहे हैं कि साद हुसैन रिज़वी को कत्ल के एक मुकदमे में, कत्ल के इल्ज़ाम में उनको गिरफ़्तार किया गया है। अलबत्ता ये मुद्दई कौन है, मुकदमा किस पुलिस स्टेशन में दर्ज है, तफ्तीशी अफसर कौन है, इस हवाले से किसी किस्म की कोई ख़बर, कोई इतला सामने नहीं आई। इससे पहले मैंने ख़बर आपको दी कि साद हुसैन रिज़वी को गिरफ़्तार किया गया, जो कि उस वक़्त मुबैना ख़बर थी, और अब इस चीज़ की तस्दीक हो चुकी है। किस इल्ज़ाम में गिरफ़्तार किया गया है, सहाफ़ियों के मुताबिक, कुछ ख़बर रसा इदारों के मुताबिक, कुछ रिपोर्टर्स के मुताबिक उनको कत्ल के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार किया गया है। ये कत्ल लाहौर का वाक़या है, लाहौर से बाहर का है, पंजाब का है, पंजाब से बाहर का है, इस हवाले से किसी किस्म की कोई इतलात नहीं। किसका कत्ल हुआ है, ये कत्ल का इल्ज़ाम है, कत्ल की साजिश है, वट एवर जो भी इसके ऊपर सूरत हाल है वो सामने आना ज़रूरी है और आनी चाहिए ताकि पता चल सके कि इसके पीछे बैकग्राउंड और कहानी क्या है। लेकिन आपको ये याद होना चाहिए, कुछ दिन पहले हुकूमत पाकिस्तान ने एक अहम तरीन इजलास किया तहरीक लब्बैक के मुआहदे के हवाले से, और इस मुआहदे का बैकग्राउंड कुछ इस तरह है कि नवंबर में एक मुआहदा किया गया जिसमें फ़्रांस के सफ़ीर को मुल्क बदर करना था, और उस मुआहदे की आखिरी तारीख़ जो थी सोलह फरवरी थी। अलबत्ता सोलह फरवरी से पहले हुकूमत ने तहरीक लब्बैक के साथ एक और मुआहदा कर लिया कि हम बीस अप्रैल तक आप हमें टाइम दें और हम पार्लिमान के ज़रिए इस सफ़ीर को, फ़्रांस के सफ़ीर को मुल्क बदर करने का कानून पेश करेंगे। अलबत्ता उसके ऊपर हुकूमत की जानिब से किसी किस्म का कोई कानून डिस्कस नहीं किया गया, असम्बली के अंदर कोई पेशरफ्त नहीं हुई। उसके बाद ये ख़बर भी सामने आती है कि हुकूमत की जो मीटिंग हुई थी उसमें यह फ़ैसला किया गया कि ईद से पहले पार्लिमान के अंदर कानून लेके आएंगे और उससे पहले एक कमेटी बनाई जाएगी जो कि अपोजिशन जमातों के साथ बातचीत करेगी। ये जब बयान सामने आया इससे वाज़ेह हुआ कि बीस अप्रैल तक तो इस मुआहदे को बिल्कुल पूरा नहीं किया जा सकता, बीस अप्रैल के बाद ही होगा जो भी होगा, एक नया मुआहदा होगा या वट एवर जो भी सूरत हाल पेश आती है।
इस पर तहरीक लब्बैक की जानिब से किसी किस्म का कोई जवाब नहीं दिया गया। फिर तहरीक लब्बैक ने कल ही वीडियो जारी की। हाफिज़ साद हुसैन रिज़वी की अपनी एक वीडियो थी, एक दो मिनट की शायद वीडियो थी, जिसमें यह बताया गया कि 20 अप्रैल तक अगर हमारे मुआहदे पर अमल दरामद नहीं किया गया तो हम लोग 20 अप्रैल की रात बारह बजकर एक मिनट पर अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी की कब्र से अपने मार्च का, अपने एहतजाज का, अपने प्रोटेस्ट का आगाज़ करेंगे। और बिल्कुल उन्होंने कारकुनान को कॉल खुल्लम खुल्ला दे दी थी और एहतजाज होने वाला ही था, क्योंकि 20 अप्रैल को मुआहिदा किसी भी सूरत पूरा होते हुए नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि इसमें बहुत सारी कानूनी पेच पेश मतलब कानूनी मामलात है जिसको आगे लेके जाने के लिए बहुत सारा वक्त चाहिए, दो तीन महीने का। पिछले दो तीन महीनों में हुकूमत ने इस पर किसी किस्म की कोई पेशरफ्त नहीं दिखाई, कोई कार्रवाई नहीं दिखाई। साद हुसैन रिज़वी की गिरफ़्तारी को देखा जाए, ये सब कुछ सामने आना ज़रूरी है और इसमें नोटिस तो कम अज़ कम एक सामने आना चाहिए। एक इतला ये भी मिल रही है कि उनको नामालूम मकाम पर मुंतकिल किया गया है। सियासी लीडर्स को नामालूम मकाम पर मुंतकिल करना मेरे नज़दीक गलत है, वो कोई भी सियासी रहनुमा हो। लेकिन फ़र्क देखें, जहाँ पर मरियम नवाज़ साहिबा को गिरफ़्तार करने के लिए नैब को कहा जाता है अदालत की जानिब से कि भाई दस दिन पहले आप उनको नोटिस करें, और यहाँ पर एक पॉलिटिकल लीडर को जिन्होंने 2018 के इलेक्शन में 22 लाख वोट लिए और अभी भी जहाँ पर इलेक्शन हो रहे दूसरे तीसरे नंबर पर यह जमात आ रही है, वोट कम हो रहे हैं, कहीं पे कहीं पे नहीं कम हो रहे, तो लेकिन यह है कि एक पॉलिटिकल जमात है, इसको लोग मानते हैं, इसको लोग वोट कास्ट करते हैं। हम ये नहीं कहते कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात है, लेकिन यह है कि पाकिस्तान की एक बड़ी जमात है जिनको वोट मिलते हैं। आप उस पार्टी के लीडर को उठाने के लिए कोई नोटिस नहीं है, और एक वो पार्टी जो जिनके कायद जो है इस मुल्क से भाग चुके हैं, धोखा दे चुके हैं कानून को पचास रुपये के स्टाम्प पेपर के ऊपर, और मरियम नवाज़ साहिबा ख़ुद मुजरिमा है, भाई इनके इश्तिहारी है, बाकी इतने करप्शन के इल्ज़ामात है, चचा गिरफ़्तार है, चचा का बेटा जो है वो ज़मानत पे, पार्टी के लोग कुछ अंदर है कुछ बाहर है, आधे से ज़्यादा पे केसेस चल रहे हैं, और उनको आप नोटिस भेजेंगे और एक ऐसे पॉलिटिकल लीडर को जिनके ऊपर शायद इस किस्म का कोई मुकदमा ना हो, माजी में शायद कोई मुकदमा हो उनमें उनको कोई ज़मानत ना हो, अभी ये भी पॉसिबल है कोई माजी का मुकदमा हो उसको रिन्यू करके उनको उठाया गया हो। देखते हैं इस हवाले से किस किस्म की कोई इतला आती है, आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे और वहाँ पे जाके आपको सूरत हाल दिखाने की कोशिश करेंगे। बहुत शुक्रिया। आपके पास भी कोई अपडेट आती है तो व्हाट्सएप की डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप मुझे ज़रूर मेरे साथ वो मालूमात जो है शेयर कर सकते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।